समस्कार दोस्तों, E-Media Web & App के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आज आपको जिस टॉपिक पर वीडियो बताया जा रहा है इसमें आपको किस प्रकार से आप अपने News Portal से News को अलग-अलग तरीकों से शेयर कर सकते हैं मान लिजए अगर आपको कई बार वैसे तो सारे शेयरिंग ऑप्शन बड़े ही इजी होते हैं आपके Portal में जो भी आपको Developer Designer द्वारा तियार करके दिये गए हैं पर मान लिजए किसी इस्तिती में किसी कारण से Network Issue के कारण, Technical Issue के कारण कभी आपको समाचार शेयर करने में दिक्कत आती है तो क्या-क्या अलग तरीके होते हैं जिससे आप News Portal से अपनी News को शेयर कर सकते हैं तो चलिए बात कर लेते हैं, आज देख लेते हैं इस News Portal के अंदर देखे एक News Portal ये जो हमारे द्वारा बनाया गया है, ये है Big India News सेक्षन, इसकी कैटिगरी सेक्षन, समाचार के अलग-अलग सेक्षन, एक्चल ये जो News Portal है, ये हिंदी, इंगलिश और उर्दु भाषा में तीन भाषाओं में चलता है, जिसमें अलग-अलग समाचार अलग-अलग भाषाओं में लगाया जाते हैं, बड़ा ही क्लासिक News Portal हमारे द्वारा डिजाइन करवाया किया गया है, अगर आप भी इस तरह का या इससे भी और क्रियेटिव या अलग-अलग डिजाइन में News Portal बनवाना चाहते हैं, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमारा Contact Detail यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे, Advertise में, 79999-06109 नंबर पर Contact करके, आप एक बहतरी News Portal, Service विदायुक तो लेटेस डिजाइन के साथ तैयार करवा सकते हैं, चलिए News Share करने की बात करते हैं, किस तरीके से News Share की जाती है, तो देखिए जिसे इस वेब पोर्टल पे आप देख पा रहे हैं, निउस पोर्टल पे, साइड में भी यहाँ पर आपको News Sharing के Option दिख रहे हैं यह साइड में भी आपको News Sharing के Option यहाँ पर दिख पा रहे हैं, पर हम अभी किसी समाचार के ओपर क्लिक करते हैं, देन हम चेक करते हैं कि हम किस परकार से News Share कर सकते हैं, देखिए आपको हर पोर्टल के अंदर समाचार के पास में, जैसे समाचार का Title, Description, Photo, Feature में जोता है, उ तो Facebook पर देखिए Share करने का Option आजाएगा, Twitter पर करते हैं, तो Twitter पर शेर करने का Option आजाएगा, Mobile से WhatsApp पर करते हैं, तो देखिए यह WhatsApp पर शेर करने का Option आजाएगा, तो यह यहाँ से सभी Sharing के Option आपको मिल जाते हैं, पर मान लिजे कोई ऐसी इस्तिती बन रही है, जहां से आप य एक में नोट पेड का पेज ओपन कर लेता हूँ, जहां से आपको News की Link कॉपी करके Share करना बताऊँगा, तो हमें बेसिकली News को Share करने के लिए उसकी URL कॉपी करना होती है, उसकी Link कॉपी करना होती है, तो Link कहां से कॉपी होगी, पहला Option हो जाता है, देखिए, पहला Option तो यह ह हो गया, यह जो आपको Option दिये जा रहे है, शेरिंग के आप यहां से Share कर सकते हैं, पहला Option यह हो गया, दूसरा Option होता है, देखिए, आपके Portal के ऊपर यहां पे Copy Link का Option अगर है, तो यह Copy Link का Option, देखिए, चेन बनी होई रहती है, यह चेन पर आप जैसे ही सिर्फ अपना करसर ले जाते हैं, तो लिखा हुआ आजाता है Copy Link, जैसे ही आपने इस पर क्लिक किया, तो देखिए, पॉप अप आया, उस पर लिखा हुआ आया, Link Copied, ओके, अब लिंक कापी हो चुकी है, जैसे ही में यहां पर आकर इसे Paste करता हूँ, तो देखिए, हमारे Portal के Link के यहां पर आ पहला Option यह हो गया, दूसरा Option यह हो गया, पहला Option तो यह Sharing Option, दूसरा Option यहां से Link Copy करना, तिसरा होता है Option, देखिए, मैं आपको बता देता हूँ, तिसरा Option रहता है कि आप जहां पर उपर की तरह अपने Portal में, www.पना Portal का नाम टाइप करते हैं, जैसे ही आप किसी भी समाचार को ओपन करेंगे, अगर आप मोबाइल से भी कर रहे हैं, या कम्प्यूटर से कर रहे हैं, तो जैसे ही समाचार को आप ओपन करते हैं, आपने समाचार अपना ओपन कर लिया है, पोटल नहीं, अपने समाचार को ओपन कर लिया है, चुकि आपको समाचार शेयर करना है, तो समाचार को open करते ही माली जए ये दो option के अलावा तिसरे option से आप news share करना चाह रहे हैं तो जहाँ पर ऊपर www. type करते हैं अपने site का address अपनी news का address type किया जाता है वहाँ पर आप देखेंगे वहाँ जो URL रहती है उस URL को आप copy कर लिजे इस screen में आपको शायद दिखने ही पा रहा होगा पर आपको समझ में आ गया होगा कि उपर से कहाँ से जहाँ पर आप www. अपने portal का नाम type करते हैं अपने समाचार को open करके वहाँ से उस link को select करके copy कर लिजे copy करने के बाद यहाँ लाकर paste कर देखिए वही ये link है जो उपर भी हमने यहाँ से copy की थी इस link को बस आपको जिस भी platform पे आप share करना चाह रहे हैं वहाँ पे आप share कर देंगे then share करने के बाद में आपकी news आसानी से लोगों तक पहुच जाएगी तो दोस्तों ये तीन तरीके मैंने आपको पहला option तो आपको पता ही होता है जो की easily normally जो आपको sharing option दिये गए हैं वहाँ से share करना है दुसरा आपको अगर आपके portal में copy link का option है तो वहाँ से link copy कर लेना है और तीसरा option होता है कि आपको उपर से जहाँ पे आप अपना site address टाइप करते हैं तो वहाँ से अपने समाचार की link copy कर लेना और share कर देना है तो दुस्तो आप आपको ये जो तीन trick हैं ये काफी helpful रहेंगी आपके लिए अगर आपको कभी भी news share करने में तकलीफ आती है तो अब आपको इन तीन trick के साहता से sharing में दिक्कत नहीं आने वाली है रही बात अगर आपको news portal अगर आपका news portal है और उसे आप update, upgrade और कई feature उसमें बढ़वाना चाह रहे हैं तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारा contact number है 79999-06109 यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे साथ ही अगर आप अपना खुद का पोर्टल बनवाना चाहते हैं सर्वर सुईदा युक्ते latest features के साथ जिसमें आपको technical support भी मिले तो भी आप हमसे संपर्क करके बहतरी news portal डिजाइन करवा सकते हैं हमारा contact detail आपको फिर से बता देता हूँ 79999-06109 I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा समझ आया होगा और वीडियो अगर आपको किसी topic पर जानना है तो आप हमारे facebook page पर e-media web and app के facebook page पर जाके कुछ बाते जो आपको जानना है वहाँ पर आप message कर सकते हैं उन topics पर भी वीडियो बना कर आप सभी के वीच में लाया जाएगा Thank you